नमस्कार आप देख रहे हैं दा इंडिया टॉप और मैं हूँ आपके साथ शद्धा बिहार में ठंड का सितम कम होने का नाम नहीं ले रहा है बीतिये दो दिनों से यहां धूप नहीं निकल रहा है जिसकी वज़से कनकनी बनी हुई है दिन के समय में भी धुंद देखने को म बता दे कि मौसम विभाग ने कोल डे अलर्ट कई जिलों में जारी कर दिया है कोल डे अलर्ट जारी करने के बाद से ही देखने को मिल रहा है कि कनकनी बढ़ रही है पच्छुआ हवा भी चल रहा है जिस वज़े से कनकनी का सामना लोगों करना पर रहा है आपको बता दे कि दस ऐसे जिले हैं जिन में दस डिगरी से नीचे तापमान दर्ज किया गया है आपको बता दिए कि मौसम विभाग ने अलट जारी करते हैं बताया है कि बिहार के अलग-अलग जिलों में बारिश होने की संभावना है और बारिश होने के बाद एक बार बारिश होने होती है उ प्रदेश के अधिकांश भागों में घना कोरा चाया रहा राज्य के अधिकांश भागों में धूप नहीं निकलने और पच्छुआ का प्रभाव बढ़ने से कनकनी बनी हुई है मौसम विख्यान केंद्र के मुताबिक राज्य में सतह से उपर सुन्य दसमलव 9 किलोमीटर उत्तर पच्छुआ और उत्री हवा का प्रभाव बना हुआ है इसके प्रभाव से कोल्ड की स्तिती अगले कुछ दुनों तक बनने के आसार है बता दे कि राज्य के लगबग 13 जिलों में नियूतम तापमान 10 डिगरी के नीचे दर्ज किया गया है मौसम विख्यान के अनुसार अगले दो दिन तक यही स्तिती बनी रहेगी जिसको देखते वे मौसम विख्यान केंद्र ने अलर्ट जारी किया है गया राज्य सबसे ठंडा जिला रहा जहां 5.1 डिगरी सेल्शियस तापमान दर्ज किया गया है वहीं पटना का नियूतम तापमान 8.4 डिगरी सेल्शियस दर्ज किया गया है प्रदेश के कुछ जगों पर 20 और 21 जनवरी को मध्यस्तर के बारिश होने की संभाव ना बताई गई है परवत्य प्रदेश में इसका असर देखने को मिल सकता है प्रदेश के उत्तर पश्चिम, दश्चिन पश्चिम, दश्चिन मद्य भाग के कुछ स्थानों पर बारिश होने के आसार है मौसम विभाग के अनुसार बारिश के बाद मौसम में बदलाव देखने को मिल सकते हैं बता देएं कि बिहार में पटना में बढ़ते ठंड का असर जन जीवन पर देखने को मिल रहा है कई ट्रेन और फ्लाइट्स को भी रद कर दिया गया है फ्लाइट्स जो है वो देरी से आ रही है कोहरा होने की वजह से रनवे जो है उस पे क्लियर विजिबिलिटी लो विजिबिलिटी नहीं होने की वजह से कई फ्लाइट्स देर से आ रही है आपको बता दे कि मंगलवार को बाहर से पटना आने वाले आठ फ्लाइट्स को रद कर दिया गया वही पटना से बाहर जाने वाले पांच फ्लाइट को रद कर दिया गया है आपको बता दें कि पटना से बाहर जाने वाले पटना से दिली जाने वाले पटना से मुंबई जाने वाले पटना से बैंगलोर जाने वाले कई फ्लाइट को रद कर दिया है प्लार इस खबर में इतना ही आप देख रहे हैं इंडिया टॉप धन्यवाद